दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से natural cooling techniques का यूज़ करके आप अपने घर को ठंडा रख सकते हैं। और ये जो मैं कूलिंग टेक्निक्स बताऊंगा ये पूरी तरीके से इंडियन architecture से इंस्पायर्ड होंगे। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए हर साल जो समर्स आते हैं और समर्स के मंथ में आपका blue skies, sand, fresh grass, beaches और हर चीज़ जो है आउटडोर में बहुत ही अच्छी लगती है। लेकिन दोस्तों इसी के साथ साथ ही जो हॉट ट्रॉपिकल क्लाइमेट वाले एरियाज है इंडिया के, वहाँ पर जो है गर्मी के साथ साथ एक जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है पॉल्यूशन और global warming, जो कि समर्स को एंजॉय करने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी लाता है। क्योंकि जब समर्स के साथ साथ आपका पॉल्यूशन और global warming जो कि कंटिन्यूअस साल दर साल जो टेम्परेचर आपका बढ़ रहा है, जब इसका जो कॉम्बिनेशन बनता है तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। और फिर हम ना मजबूर हो जाते हैं अपने घर में एयर कंडीशनर्स को लगाने के लिए और उसको यूज़ करने के लिए, जिससे कि global warming और बढ़ती है और कंटिन्यूस ये प्रोसेस जो है वो साल साल से चलती आ रही है। और फिर हमारे माइंड में क्वेश्चन आता है कि क्या हम बिना एयर कंडीशनर के अपने घर में जो टेम्परेचर है उसको कम कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो क्या मटेरियल्स हम यूज कर सकते हैं और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो वो जितनी भी चीजें हैं वो आज की वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे पहले पॉइंट के बारे में, जिसमें कि आपको ध्यान रखना है आपका जो कोर्टयार्ड है तो उसको अगर आप सेंटर में प्लेस करते हैं तो वो जो है काफी अच्छे तरीके से आपकी कूलिंग को भी इनहेंस करेगा और वेंटिलेशन को भी इनहेंस करेगा। और जितने भी पुराने अगर आप बिल्डिंग देखेंगे राजस्थान में भी और पुराना जितना भी architecture जो कि ऐसे एरिया में बन रखा है जहाँ पे कि आपको गर्मी बहुत ज्यादा पड़ती है, तो सेंटर में आप कोर्टयार्ड वहां पर जरूर नोटिस करेंगे। और इंडोर कोर्टयार्ड जो है बहुत ही ज्यादा यूजफुल है आपका कूलिंग के लिए, वेंटिलेशन के लिए, चारों तरफ से जो एरिया रहता है उसका। और ये जो है प्रोवाइड करता है आपका पॉकेट स्पेस, जो कि आपका हॉट एयर जो है वो राइज हो जाती है और नीचे की साइड जो आपका कूल एयर जो है वो ट्रैप हो जाती है बॉटम। और बेसिकली सेंटर में कोर्टयार्ड देने से आपका ज्यादा से ज्यादा जो आपके घर का जो स्पेस है वो आपकी कूलिंग से इफेक्ट हो सकता है। फिर नेक्स्ट जो टेक्निक आप यूज कर सकते हैं वो है राइट मटेरियल को सिलेक्ट करके। अब बेसिकली इसमें आपको ऐसे मटेरियल्स का यूज करना है जो कि आपकी जो हीट है उसको एब्जॉर्ब ना करें, उसको रिफ्लेक्ट कर दें और आपका घर जो है वो ठंडा रहे। जैसे कि आप कैविटी वॉल को भी यूज कर सकते हैं, जैसे सेंटर में आपका जो है वो एयर पॉकेट वहां पे रहता है तो आपका जो हीट है वो आपका ट्रांसमिट होकर के इंटीरियर वाली वॉल पर नहीं आता। और इसी के साथ साथ आप देखेंगे राजस्थान में जो स्टोन है उसका यूज काफी ज्यादा किया जाता है, वो इसलिए कि स्टोन जो है आपको हीट का जो इंसुलेशन है उसमें बहुत कम होता है। फिर इसी के साथ साथ अभी जो टैच रूफ होती है वो भी आपका जो हीट है उसको ज्यादा रेडिएट करती है। फिर इंडियन क्लाइमेट्स के हिसाब से आप अगर अपने घर को ठंडा रखना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप छत पे टेराकोटा की टाइल्स यूज कर सकते हैं, आप स्टेबलाइज्ड मड ब्लॉक्स का यूज कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो घर है वो ठंडा रहेगा। फिर थर्ड टेक्निक जिसका कि आप यूज कर सकते हो है वाटर बॉडीज और लैंडस्केपिंग का इफेक्टिवली यूज करके अपने घर में। देखिए जितने भी ग्रीनरी होती है, जो वाटर बॉडीज होती है, वो सिग्निफिकेंटली आपका कॉन्ट्रीब्यूट करती है आपके टेम्परेचर को ठंडा रखने में और आपका जो घर है जिससे ठंडा रहता है। जैसे कि आपका वाटर लिली पॉन्ड जो है वो आपका प्रोवाइड करता है आपकी हीट को जो है वो आउटडोर एरिया में करके आपके घर को ठंडा करने में। अब इसके पीछे की साइंस जो है वो ये है कि आपका जो evaporation है आपके वाटर पॉन्ड में से होता है आपका समर्स में ज्यादा, अब उसका रिजल्ट ये निकलता है कि आपका जो सराउंडिंग एरिया है वो कूल हो जाता है। फिर अगेन आपके डोर्स और विंडोज के आसपास आप प्लांट, ट्रीज या श्रब्स अगर आप प्लेस करते हैं तो इससे भी जो आपका घर डेफिनेटली ठंडा होता है, because ये नेचुरल प्रोसेस से आपका मॉइस्चर जो है वो रिलीज करते हैं। फिर दोस्तों हम बात करते हैं नेक्स्ट टेक्निक के बारे में, जिसमें कि आप विंडोज के ऊपर शेडिंग डिवाइसेस का यूज कर सकते हैं। यूजली गर्मियों में लोग प्रेफर करते हैं कि आपकी विंडोज को हम ओपन रख दें, जिससे कि आपका जो सर्कुलेशन है वो अच्छा हो, लेकिन आपकी जो विंडो है वो अगर प्रॉपर तरीके से शेडेड नहीं है तो रिजल्ट इसका ये निकलेगा कि आपका जो घर है वो बहुत जल्दी हीटअप हो जाएगा। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, तो जो लॉवर्स है वो इसका सिंपल और प्रैक्टिकल सॉल्यूशन है जो कि आपकी हेल्प करता है आपका जो सनलाइट है उसको कंट्रोल करने में, आपके घर के अंदर उसका जो हीट वो बढ़ाता है। और उसको अगर आप एक्सटर्नल सनशेड देते हैं तो डेफिनेटली इससे आपकी जो विंडो है वो भी प्रोटेक्ट होती है डायरेक्ट सनलाइट से। और अगर आपकी विंडो है और विंडो के पास अगर मान लीजिए ट्री है तो ये भी जो है एक बहुत ही अच्छा तरीका है आपके घर में जो एक डायरेक्ट जो सन की जो रेज जाएंगी उसको फिल्टर करके जो है आपके घर के अंदर जाएंगी, तो डेफिनेटली उससे भी जो है काफी हद तक आपका जो टेम्परेचर है वो कंट्रोल हो। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट टेक्निक के बारे में, और इसमें क्या है कि जो आपकी छत होती है उसको हम थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो वॉल्स हो गई और जो विंडो हो गई उससे अगर हम बाहर निकालें तो आपका जो है ये वॉल्स और विंडो जो है प्रोटेक्ट हो जाएगी आपकी डायरेक्ट हीट से। देखिए इससे होता क्या है कि जो डायरेक्ट एक्सपोजर है सनलाइट का, तो एक्सटीरियर वॉल्स के ऊपर आपने थोड़ा सा मान लिया अगर रूफ बाहर निकाल दिया तो उससे क्या है कि डायरेक्ट सनलाइट जो आपकी विंडोज या फिर आपकी जो वॉल्स है उस पर पड़ती नहीं है, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपका जो सनलाइट है वो डायरेक्ट पड़ेगी और डायरेक्ट पड़ेगी तो आपका जो हीट अप है वो बहुत ज्यादा कर देगी वॉल्स को। और आपने ज्यादातर देखा होगा कि जो ट्रेडिशनल इंडियन हाउसेज होते हैं उसमें जो है आपका जो वॉल शेड्स है वो निकले हुए होते हैं विंडो के ऊपर भी, जिससे कि हार्ड सनलाइट से जो है वो एक प्रोटेक्शन मिले। अब ऐसे में क्या है कि अगर आप विंडोज को ओपन भी करते हैं वेंटिलेशन के लिए तो सन जो है आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा और आपका घर जो है वो प्रॉपर वेंटिलेशन के साथ रहेगा और सन का भी जो है वो कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट टेक्निक के बारे में। इसमें क्या होता है, फ्री फ्लोइंग स्पेस जो है हमें प्रमोट करते हैं, जिससे कि नेचुरल वेंटिलेशन प्रॉपर हो और एयर सर्कुलेशन जो है वो प्रॉपर तरीके से रहे, जिससे कि आपकी गर्मियों के मंथ में आपको रिलीफ मिले। लाइक आप एक सिटिंग एरिया क्रिएट कर सकते हैं शेडेड फॉर्म में, और सेमी ओपन पोर्च आप रख सकते हैं और वेरांडा आप रख सकते हैं आपके समर्स के मंथ में उसको यूज करने के लिए। और बेसिकली ये जितने भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो स्पेसेस होते हैं इसका जो पोजीशन है और जो फेसिंग और जो डायरेक्शन है वो इस तरीके से होता है यूजली कि जो हवा है, जो एक ब्रीज है वो आपका मैक्सिमम वहां पर रहे और जो हार्ड सन है वो वहां पर ना रहे। और लार्ज शेडेड विंडो और जो ओपनिंग्स है आपका, तो वो जो है आपको अलाउ करती हैं कूल एयर के लिए कि कूल एयर जो आपके घर में एंट्री करे और आपके घर का टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट की वीडियो में।